तथागत बुद्ध ने बुरा आदमी की क्या पहचान बताई चारिका करते समय भगवान बुद्ध ने उन विख्षों को जो साथ चल रहे थे यह उपदेश दिया विख्षों को सम्बोधित करके भगवान बुद्ध ने कहा क्या तुम जानते हो कि बुरे आदमी की पहचान क्या है भनते नहीं मैं तुम्हें एक बुरे आदमी की पहचान बतलाता हूँ कोई कोई आदमी होता है जो पूछे जाने पर तो कहना ही क्या बिना पूछे ही दूसरों के दुर्गुनों का वर्णन करता है लेकिन पूछे जाने पर प्रश्न किये जाने पर वह दूसरों के दुर्गुन बिना ढके बिना चिपाए बड़े विश्तार से कहता है भिक्ष वो ऐसा आदमी बुरा आदमी होता है कोई कोई आदमी होता है जोने पूछे जाने पर तो कहना ही क्या पूछे जाने पर भी दूसरे आदमीं के गुन नहीं कहता पूछे जाने पर प्रश्न के जाने पर वह दूसरों के गुन कहता है कोई कोई आदमी होता है जो नहीं पूछे जाने पर तो कहना ही क्या पूछे जाने पर भी अपने दुर्गुन प्रकट नहीं करता पूछे जाने पर प्रस्न के जाने पर वह अपने दुर्गुन प्रकट करता है लेकिन उन्हें ढखता है और छिपाता है और उनका पूरा व्योरा नहीं बताता फिक्ष वो ऐसा आदमी बूरा आदमी होता है कोई कोई आदमी होता है जो पूछे जाने की तो बात ही क्या बिना पूछे जाने पर ही अपने गुणों का वर्णन करता है पूछे जाने पर प्रस्न के जाने पर वह अपने सद गुणों का वर्णन करता है वे उनको ढखता नहीं, छिपाता नहीं, वे उनका पूरा विर्वन देता है, भिक्षू ऐसा आदमी बुरा आद्वी होता है, नमु गुद्धाय